जब ट्रेन में सरकारी सिपाही जो है दारी देखके गोली मार दे तो किस तरह का रानितिक महौल भाजपा RSS ने बनाया है इस देश में इस सपस्ट होता है अब सुधी अरब जाते हैं तो वहाँ गले मिलते हैं सुल्तान के साथ वहाँ पे जमीर मांग के मंदीर में बनाते है अडानी की ओफिस जो है साथी अरब में होगी बिजनेस चलता होगा चीन से भी बिजनेस चलता होगा अभी RSS के लोग चीन के अधिकारियों से नागपूर में मिले हैं तो वो समझ लिजे क्या है इसलिए मुसलमान को पूरा आतंकित रखना है यहाँ पर बाहर में जाके कह कि हम युद्ध की भूमी से नहीं बुद्ध की भूमी से आए हैं हम मदर अफ डिमोक्रिसी हैं तो इनका जो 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 साप अपने आप जलग रहा है कि करते कुछ और कहते कुछ और जो लोग कह रहे हैं कि अगर मंदिर जाने से तबियत ठीक हो जागा तो उनको अपने मा भारत में तो बना नहीं वह सवर इरोप अमेरिकां से बनके आता है तो यहां कुछ है नहीं उनको यह भी आप कहना चाहिए कि अंग्रेजी स्कूल में जाओंगा तो उससे कुछ नहीं हो गा तो उनको परट शाला में भेजना चाहिए आरैसिसके स्कूल उनまた पीपल की पर दिशा है वह बहुत ही बहतरीन लाइन है और इसी लाइन पर अडिक रहना चाहिए कि धर्म की राजनिती का कार्ट जो होगा उस समाजिक न्याई होगा रोजी रोटी होगा वह अस्पताल होगा वह सिख्षा होगा अब गोदी मीडिया तो क्या कहना है गोदी मीडिया के पाने में कुछ कहना भी बेर्थ है अभी हमारे साथ दिली इंवर्सिटी के प्रोफेसर रतनलाल सर है इनसे हम जानेंगे जो बिहार के जो विवादित मुद्दे चल रहा है उन पर हम सर का राय राय जानना चाहते हैं कि जो हाल ही में जो कहा जा रहा है अम इस देवगन ने कि जो आदमी राम मंदिर जाएंगे उसे होस्पीटल जाने की कोई जरूत ने है तो हम यही ब्राहमन धर्म संघर्ष के अलावा और कुछ नहीं है मतलब एक तरख आस्था है अंध्विस्वास है और दूसरे तरफ तरफ है तो इस संदर्व में जो पूरा मामला चला है और मैं आप समझने कोशिच कीजिए चाहे दक्षिन भारत में डी-एम के पार्टी हो उदयनिदी स्टालिन ने भी सनातन पट्टिपनी की ती और अभी मंदिर का उद्गाटन होना है उसके इर्द-गिर्द राजनिती करने की कोशिच की जा रही है तो अभी तेजस्वी आदव ने चाहे तेजस्वी आदव से पहले उन्हीं के शिक्षा मंत्री प्रफसर चंशेकर ने या उनके पहले फिर उत्तर प्रदेश के आपके स्वामी प्रफसाद मौरिया ने जो लाइन दिशा दी है वह बहुत ही बहतरीन दिशा है और जो लाइन फुले ने बाबा साव ने पर यार ने जो लाइन खीची थी चाहे जगदेव आवु ने वियार के या चाहे राम स्वरूब वर्मा ने जो लाइन खीची थी लाइन सिंग या जब भूक लेगी तो खाना ही माहों मंदिर जाने से पेट आपका भरने वाला नहीं है शिक्षा आपको मंदिर जाने से मिलने वाला नहीं तो लाइन जो उन्होंने खिचा है वह बहुत ही बेहतरीन लाइन है और इसी लाइन पर अडिक रहना चाहिए कि धर्म की राजनिति का समाजिक नाई होगा रोजी रोटी होगा वह अस्पताल होगा वह सिक्षा होगा अब गोदी मीडिया तो क्या कहना है जो लोग कह रहे हैं कि अगर मंदिर जाने से तबियत ठीक हो जागा तो उनको अपने माता पिता का पने पत्नी का अपने बच्चों का खुद भी मंदिर ब Simpson कोष़िए 버़त्सक्राइब हो उसे उसे बूलना चाहिए था आरे को अरचवों भीडर ना चाहिए तो यह कुछ नहीं इनको इधर से और दो बोलते थी आना कि दर्म के चक्कर मत परो कावर मंदीर छोड़ो अपना दाल लोटी का इंजाम करो सिक्षे का इंजाम करो और ये बात तो लीडर धीरे-धीरे भूल रहे हैं तो महावल तो बन रहा है इसलिए राजनेता तो कम गोदी मीडिया चट पड़ाए रहता है तो अमीश देवगन ठीक होती है तो उस पर निगाहर अगनी चाहिए कि बीमार पर रहने पर वह अस्पताल जा रहा है कि मंदिर जा रहा है तो दिमागी रूप से दिवालियापन है भाई धर्म की राजनिती से कुछ लोगों का पेट भरता है जिसका ब्यवसाय चला है जिसको पैसा आरा है जि कि अपने जो जरूरत जो वास्तिविक जरूरत है उसके बारे में चर्चा करेगा और मैं तो इस बात के लिए बढ़ाई दे रहा हूं तेयस्वी आदव को भी और प्रफजर चंशेकर को भी और स्वामी प्रशाद मौरिया को भी कि उन्होंने एक लकीर खिची है लेकिन द पहले जाके उनका पता कि व्रोथ करते हैं तो उन्हों का विरौत करने वाले लोग हैं तो उनसे पता कर लिए कोन जाद का इसी से इस फ़स्ट धारा खिजाई कि अमबेटकर पिडियार फुल एक तरफ मिलेंगे और बाकी इनके मनोस्मर्थी वाले दूसरे तरफ मिलेंगे इस पस्ट है यह बात कई मुझलिम नेता यह कह रहे हैं कि 20 से और 26 के बीच में मुसल्मान घर से ना निकले यात्रा ना करें यह तो इसी से पता लग रहा है ना कि इस देश में 20 करोड आवादी 20 करोड से जादा मुसल्मानों की आवादी होगी उस देश में मुसल्मान कितना सुरक्षित है इसी सावित होता है जब ट्रेन में सरकारी सिपाही जो है दारी देखके गोली मार दे तो किस तरह का रानितिक महौल भाजपा आरेसेस ने यह बनाया है इस देश में इस सपस्ट होता है अब सौधी अरब जाते हैं तो वहाँ गले मिलते हैं सुल्तान के साथ वहाँ पर जमीर मांग के मंदीर बनाते हैं डानी की ओफिस जो है सौधी अरब में होगी बिजनेस चलता होगा चीन से भी बिजनेस चलता होगा अभी आरेसेस के लोग चीन के अधिकारियों से नागपूर में मिले हैं तो वो समझ लिजे क्या है इसलिए मुसलमान को पूर की आप जलाक रहा है कि कटे कुछ और है एक लेकिन क्या मीडिया को यही अब प्रोपेगंडर आघया है तीवी में आब यही सब धर्म की धंदाव अब लोगों को पहले हम मीडिया में जाते से तेलीविडिया में बूलने हैं अब बुलाता भी तो नहीं जाते हैं असली मे सब्सक्राइब सब्सक्राइब कि यह रही है कि भारत का सबसे बड़ा प्लैटफॉर्म हमारा है जहां अखले सियादव को भी आना पड़ता है इतना बारत फोना था नहीं जाते हैं एक बार गए थे लास्ट में उसमें सावर करको बता दिये थे चिलाने से थोड़ी होता है थोड़ा पढ़के थोड़ा सा तैयारी करके आओ बहस करो तब नहीं और बड़ा मंच है तो क्या वहां लोग मोबाइल में बोल नहीं देख नहीं यह भी तो देख रहे हैं इस तरीके के अगर मुस्लिम नेता बयान देंगे तो डर का माहौल का द बनाए जा सकता है इसलिए ठीक बात है कि सतर्क रहिए यह लोग के साथ पूरी सरकार है पुलिस है पूरा सिस्टम है सब कुछ इनके साथ है आपको कि हर तरीके से दबा दिया जागा अमीडिया तो फिर जो कलाकारी करने के लिए हैसो तो है ही जी थैंक्यू